हे दोस्तों, welcome to our channel stock market India. आप अगर चैनल पे नया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना फॉर द जेन्युइन इन्फॉर्मेशन। और आपका कोई क्वेरीज है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना।
तो दोस्तों आज है 18 फरवरी 2022। बात करेंगे इस वीडियो पे कुछ इंपॉर्टेंट शेयर्स के ऊपर, कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स है, कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। तो चलिए एक एक करके कवर करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे आईटी सेक्टर का एक दिग्गज कंपनी विप्रो लिमिटेड। विप्रो का अगर हम बात करें, आज काफ़ी ज़्यादा गैप डाउन ओपनिंग हमें देखने को मिला, जहां पे हम देख सकते हैं कि जब मार्केट ओपन हुआ था करीबन पाँच सौ साठ रुपये के नीचे ओपन हुआ था। उसके बाद शेयर के अंदर काफ़ी शानदार हमें रिकवरी भी देखने को मिला था, ऑलमोस्ट यहाँ पे पॉजिटिव में आ भी गया था। उसके बाद मार्केट के अंदर वॉलेटिलिटी के कारण शेयर थोड़ा सा नीचे आके फिलहाल क्लोजिंग दिया। तो सबसे पहला न्यूज़ दोस्तों आपके सामने है। आज के डेट पे दो अपडेट है, मैं आपके सामने प्रेजेंट करूंगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, Wipro appoints Jasjeet Singh Kang as head of digital operation platform. तो बेसिकली यहाँ पे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर का एक चेंजेस किया है, तो न्यू किसी को यहाँ पे एक हाई, यहाँ पे आप बोल सकते हो कि हायर किया। नेक्स्ट उसके साथ साथ दोस्तों आनंद राठी जो कि ब्रोकरेज कंपनीज की तरफ से यहाँ पे बाइंग का रिकमेंडेशन आया है विप्रो के अंदर, बाई विप्रो। और जो टारगेट प्राइस दिया दोस्तों ये काफ़ी एनकरेजिंग है, क्योंकि इस पर्टिकुलर लेवल पे हमने देख रहा था इसके पहले, मतलब जब शेयर छः सौ रुपये का लेवल ब्रेक नहीं किया था उसके पहले छः सौ के ऊपर लगभग छः सौ दस बीस के आसपास ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट मिल रहा था। फिलहाल इस सपोर्ट लेवल पे जो कि प्रीवियस सपोर्ट लेवल है, आज की डेट पे एक रेजिस्टेंस बन चुका है, वही सपोर्ट लेवल पे इनका टारगेट आया। तो अगर हम बात करें विप्रो बोलिए, इन्फोसिस बोलिए, एच सी एल टेक बोलिए, टेक महिंद्रा बोलिए, जो आईटी सेक्टर का टॉप पाँच में से टीसीएस को छोड़ के बाकी जो चार कंपनीज है आज की डेट पे काफ़ी डिस्काउंटेड प्राइस में मिल रहा है। तो अगर आपको इन्वेस्ट करना है मेरे ख्याल से ये बढ़िया मौका है, इसको आपको हाथ पे गंवाना नहीं चाहिए। इवन लास्ट छः महीने आप देख सकते हो शेयर के अंदर एज सच कुछ बहुत बड़ा मूवमेंट देखने को नहीं मिला, बल्कि बीच में थोड़ा सा ऊपर गया भी था शेयर। आप देखिए लगभग सात सौ रुपये क्रॉस करके अपना ऑल टाइम हाई पे चल रहा था। उसके बाद हमें मार्केट जब जैसे जैसे गिरा, साथ साथ आईटी सेक्टर के ऊपर भी बहुत ज़्यादा गिरावट हुआ। तो डेफिनेटली यहाँ पे जो बड़े बड़े share Infosys, H C L, Tech Mahindra, Wipro के अंदर भी हमें गिरावट देखने को मिला। तो आपके पास अगर शेयर है तो यहाँ पे आप नो डाउट होल्ड कीजिए लॉन्ग टर्म के लिए, थोड़ा पेशेंस रखिए, और नहीं है तो ये खरीदारी करने का बढ़िया मौका भी है आपके लिए। तो दोस्तों हमारे लिस्ट में नेक्स्ट अपडेट है यहाँ पे बोनस शेयर से रिलेटेड। आज से कुछ टाइम पहले एक कंपनी ने यहाँ पे अपने शेयर होल्डर के लिए बोनस शेयर का अनाउंसमेंट किया था, वो था two is to three ratio में। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि इस कंपनी का अगर तीन शेयर आपके पास है तो उसके साथ आपको दो बोनस शेयर मिलेगा, यानी एग्जीक्यूशन के बाद टोटल तीन शेयर ही आपका हो जाएगा कितना, पाँच शेयर। यानी आपके पास अगर छः शेयर है वो बढ़ के हो जाएगा दस शेयर। तो सिंपल बात है, इसी रेशियो में आपको बोनस शेयर पे कर रहा है कंपनी। तो हाल फिलहाल में दोस्तों वो बोनस शेयर का जो रिकॉर्ड डेट है वो भी कंपनी ने आज की डेट पे डिक्लेयर कर दिया। तो यहाँ पे आप देख सकते हो जो न्यू रिकॉर्ड डेट यहाँ पे सेट किया कंपनी ने वह है सिक्सटीन मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी टू को। यानी आपके पास अभी बहुत ज़्यादा टाइम है, अभी तो आज की डेट पे फिलहाल एटीन फरवरी चल रही है, यानी आप पकड़ लीजिए कि ऑलमोस्ट एक महीने के आसपास बाकी है आपके लिए। तो आप अगर यहाँ पे 14 मार्च यानी मंडे, ध्यान से सुनना क्योंकि 16 मार्च अगर रिकॉर्ड डेट हुआ तो 15 मार्च ये जो कि बोनस शेयर का एक्स डेट है, तो उसके अकॉर्डिंग अगर आपने 14 मार्च या तो उसके पहले इस पर्टिकुलर शेयर को खरीदारी करते हो तो डेफिनेटली आप बोनस पाने के लिए एलिजिबल हो जाएंगे। बट मैं आपको ये भी बोलूँगा साथ में कि गलती से भी दोस्तों बोनस को देख के इन्वेस्ट मत करना, अगर आपको लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करना है तभी इन्वेस्ट कीजिए। और कंपनी वाइज देखा जाए कंपनी फंडामेंटली तो स्ट्रांग है, बट अगर हम बात करें कंपनी का रिटर्न्स का प्रोफाइल तो लास्ट एक डेढ़ साल पे ये शेयर थोड़ा सा ज़्यादा रिटर्न दिया और लास्ट कुछ टाइम से हमें थोड़ा बहुत कंसोलिडेशन फेज में भी देखने को मिला। तो फिलहाल आज की डेट पे आप देख सकते हो ब्राइटकॉम ग्रुप, जो कि इसके लेके बहुत ज़्यादा मुझे कमेंट्स भी आता है कि इसके ऊपर कुछ बताइए सर। आज लग करीबन साढ़े ग्यारह बजे के आसपास ये अपडेट हुआ था, मतलब ये नोटिस आया था, उसके बाद ही शेयर के अंदर में अपर सर्किट देखने को मिल गया था। लास्ट एक महीने की अगर हम बात करें शेयर के अंदर लगातार गिरावट, बट छः महीने पे करीबन 360% का पॉजिटिव रिटर्न दिया, जो कि एक साल में लगभग 2000% का रिटर्न दिया। और ये सब चीज़ को देख के जो कि रिटेल इन्वेस्टर बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट हो जाता है। तो गलती से भी दोस्तों ये सब चीज़ देख के इन्वेस्ट मत करना, अगर आपको इन्वेस्ट करना है तो छोटा मोटा कैलकुलेटेड रिस्क यहाँ पे आप ले सकते हो, ठीक है। बाकी दोस्तों आप खुद एनालाइज करने के बाद ही इन्वेस्ट करने का सोचना। तो दोस्तों हमारे लिस्ट में नेक्स्ट अपडेट है यहाँ पे motherson Sumi. motherson Sumi की शेयर आज की डेट पे ऑलमोस्ट पाँच परसेंट के आसपास गिर चुका है। सिर्फ आज नहीं, अगर आप देखोगे इसका पाँच दिन का चार्ट पैटर्न करीबन साढ़े सात परसेंट के आसपास गिरा है। इवन एक महीने पे भी ये शेयर बहुत ज़्यादा गिर चुका है। तो एक्चुअली अगर देखा जाए दोस्तों motherson Sumi शेयर इतना भी नहीं गिरा। एक्चुअली क्यों बोल रहा हूँ ऐसा, क्योंकि motherson Sumi का लास्ट मंथ जनवरी पे हमने सभी ने देखा कि डी डब्ल्यू एच का जो बिजनेस था उसे डीमर्ज किया है, उसको फिर से लिस्ट कराया जाएगा मार्च के महीने पे। कब लिस्ट कराया जाएगा वो डेट तो फिलहाल हमें कंपनी ने बता देगा फिर से। तो आपको ऑब्वियसली आप अगर उसके लिए मतलब जो न्यू बिजनेस शेयर पाने के लिए एलिजिबल है तो डेफिनेटली आपको वहाँ पे शेयर मिल जाएगा, यानी आपका पैसा कहीं नहीं जाएगा, आपके पास ही आ जाएगा। तो आपको बिल्कुल भी घबराना नहीं चाहिए। दूसरी पॉइंट, motherson Sumi का इस बार जो यानी क्वार्टर थ्री का रिजल्ट थोड़ा सा डिसअपॉइंटेड किया। आप देख सकते हो कंपनी का जो नेट इनकम है करीबन 70% के आसपास गिरावट एंड नेट रेवेन्यू के अंदर भी गिरावट दिखाई दिया। और इसके पीछे और एक रीज़न है, क्योंकि लास्ट क्वार्टर या लास्ट ईयर की अगर हम बात करें तो डी डब्ल्यू एच का बिजनेस जो कि इसके साथ इंक्लूड था, आज की डेट में अगर हम बात करें इसको हटाया दिया गया, तो जिसके कारण उनका एक मेजर रेवेन्यू या मेजर प्रॉफिट आप बोल सकते हो यहाँ से हट गया है। तो जिस कारण आज की डेट पे मतलब जो क्वार्टर थ्री का रिजल्ट आउट हुआ था उसमें थोड़ा बहुत हमें गिरावट देखने को मिला। तो डेफिनेटली कंपनी फंडामेंटल वाइज बहुत ही अच्छा है, तो जिस कारण आप देख सकते हो लॉन्ग टर्म में इतना ज़बरदस्त रिटर्न दिया। बट ये जो बीच बीच में वॉलेटिलिटी का सिचुएशन, ये चीज़ भी आपके दिमाग में होना चाहिए। तो ये सब कुछ को एनालाइज करने के बाद ही आप इन्वेस्ट करने का सोचना, और आपके पास अगर शेयर है तो नो डाउट यहाँ पे आप कंटिन्यू कर सकते हैं। तो दोस्तों हमारे लिस्ट में नेक्स्ट अपडेट है coal India लिमिटेड, जो कि एक पीएसयू शेयर है। कुछ टाइम पहले ही कंपनी का रिजल्ट आउट हुआ था और रिजल्ट इस बार बहुत ही शानदार आया, मतलब जो एक्सपेक्ट किया गया था उससे काफ़ी हद तक कंपनी अच्छा परफॉर्म किया। साथ साथ कंपनी ने डिविडेंड के मामले में तो कुछ बोलने के नहीं है, कंपनी इतना डिविडेंड पे करता है, मतलब आप अगर खुद एफडी के भी अंदर पैसा रखोगे उससे ज़्यादा तो आप इस coal India के अंदर डिविडेंड से ही कमा लोगे। लगभग साढ़े दस परसेंट की इसका डिविडेंड दिया, इस बार भी लगभग पाँच रुपये का डिविडेंड दिया था। अब बहुत ज़्यादा क्वेरीज आ रहा था कि coal India का डिविडेंड सर कब लास्ट हम खरीदने पे मिल सकता है, तो फिलहाल यहाँ पे मैं आपको बोलूँगा उसका डेट आज की डेट पे ओवर हो गया।
यानी आज अगर आपने coal India का शेयर खरीदा तभी जाके आप ये डिविडेंड पाने के लिए एलिजिबल शेयर होल्डर होंगे, क्योंकि आप देख सकते हो ये डिविडेंड का जो एक्स डेट रखा है वो है ट्वेंटी फर्स्ट फरवरी, मतलब अपकमिंग ट्रेडिंग वीक के मंडे के दिन। तो उसके अकॉर्डिंग आज की डेट में आपको लास्ट खरीदारी करना चाहिए था। और उसके साथ साथ ओवरऑल अगर हम बात करें कंपनी के ऊपर, यहाँ पे जो ब्रोकरेज कंपनीज उनके भी तरफ से आप देख सकते हो बड़े बड़े टारगेट आ रहा है, यानी आज की डेट में शेयर चल रहा है अराउंड एक सौ साठ सत्तर के आसपास, यहाँ पे टारगेट बताया जा रहा है ढाई सौ का। उसके साथ साथ यहाँ पे आप देख सकते हो जो कि एक फिलहाल एक नया रिपोर्ट आया है कि coal India का जो प्रॉफिट है वो क्वार्टर फोर में यानी मार्च क्वार्टर में और ज़्यादा रिकवर कर सकता है, क्योंकि कंपनी का जो प्रोडक्शन है वो बहुत ही शानदार चल रहा है। साथ साथ कंपनी का जो नेट मार्जिन भी हमने देखा दोस्तों इस क्वार्टर में बहुत ही शानदार इंप्रूवमेंट देखने को मिला। देखिए तेईस परसेंट का जंप आया है नेट मार्जिन के अंदर, ये कोई छोटा मोटा नंबर नहीं है, ठीक है। तो कंपनी फिलहाल बहुत ही अच्छा परफॉर्म कर रहा है। तो अगर आपको इन्वेस्ट करना है तो छोटा मोटा इन्वेस्टमेंट करके देख सकते हो, कंपनी खराब नहीं है, ठीक है। बट हाँ, पीएसयू stock होने के नाते थोड़ा बहुत आपको स्लो मूव भी नजर आ सकते हैं। तो डिविडेंड के मामले में छोटा मोटा इन्वेस्ट यहाँ पे आप कर सकते हो। तो दोस्तों हमारे इसमें लास्ट एंड फाइनल अपडेट है IEX, बात करेंगे, बट उसके पहले वीडियो भी तक अभी तक अच्छा लगा समझ आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब करके रखना for the genuine information. IEX की अगर हम बात करें, इसके ऊपर मेरा भी बहुत पहले से रिकमेंडेशन था, इवन शेयर जब यहाँ पे बोनस दिया था उसके भी बहुत पहले, मतलब मैं रिकमेंड करता करीबन उस टाइम पे चल रहा था शेयर चार सौ के आसपास, याद होगा आपको। तब उसके बाद शेयर लगभग आठ सौ नौ सौ पे गया था। उसके बाद बोनस शेयर एग्जीक्यूशन हुआ एंड शेयर प्राइस के अंदर भी हमें रिड्यूस होता हुआ नजर आया। तो डेफिनेटली दोस्तों आज लास्ट कुछ टाइम से अगर हम बात करें लास्ट पाँच दिन पे या लास्ट एक महीने पे आप देख सकते हो शेयर लगभग सोलह से सत्रह परसेंट गिर चुका है। और इसके अंदर जो गिरावट हो रहा है ये एकदम शार्प गिरावट आप देख सकते हो, कंटिन्यूअस गिरावट। इवन नीचे की तरफ अगर हम बात करें जो लेवल्स इसको बार बार सपोर्ट लग रहा है वह है दो सौ दस रुपये का लेवल, जो कि लास्ट टाइम भी हमने देखा था, इसी लेवल पे सपोर्ट मिला था। इवन उसके भी पहले बहुत बार देखिए ऊपर की तरफ अगर हम बात करें दो सौ तीस के आसपास इसको पहले सपोर्ट लेवल था, वो लेवल जब लास्ट टाइम ब्रेक किया नीचे की तरफ दो सौ दस इसके ऊपर सपोर्ट लग रहा है। तो साथ साथ मैं आपको ये भी बोलूँगा कि आपके पास अगर शेयर है सेल करने का गलती मत करना, क्योंकि कंपनी अगर हम बात करें पावर सेक्टर का पूरा का पूरा एक्सचेंज है, ये मैक्सिमम मोनोपोली बिजनेस है। और लॉन्ग टर्म की अगर हम बात करें जो बड़े प्लेयर्स भी इसके अंदर लगातार इन्वेस्ट कर रहे हैं, तो ठीक है लॉन्ग टर्म के लिए अगर हम बात करें पावर सेक्टर का एक तो बहुत ज़्यादा डिमांड भी चल रहा है। उसके साथ साथ आप देख सकते हो इसके पहले भी same to same situation IEX के ऊपर बना हुआ था। देखिए शेयर के अंदर जंप आया था यहाँ पे मई के टाइम पे, उसके बाद देखिए काफ़ी लंबा समय ये शेयर इसी रेंज में चल रहा था ऑलमोस्ट चार महीने के आसपास। उसके बाद देखिए शेयर के अंदर जब रफ्तार पकड़ा सीधा सीधा शेयर पहुंच गया लगभग तीन सौ रुपये के ऊपर, अपना ऑल टाइम हाई भी टच किया तीन सौ अठारह पे, आप देख सकते हो। तो पेशेंस का एक अलग वैल्यू है। उसके साथ साथ मार्केट के अंदर भी आप ऑब्जर्व कर सकते हो कि कितना ज़्यादा वॉलेटिलिटी का सिचुएशन चल रहा है। तो आपके पास अगर शेयर है गलती से सेल मत करना, मैं बार बार बोल रहा हूँ कि ये सेल करने वाला शेयर नहीं है। दूसरी पॉइंट, लॉस में सेल करने वाला शेयर ये है ही नहीं, ठीक है। अगर आपको इन्वेस्ट करना है तो इससे बढ़िया मौका भी नहीं है, ये भी मैं आपको बोल रहा हूँ। बट हाँ, इन्वेस्ट करने के साथ साथ मैं आपको ये भी बोलूँगा कि आपके अंदर पेशेंस भी चाहिए। अगर आपके अंदर पेशेंस है तो डेफिनेटली यहाँ पे आप इन्वेस्ट कर सकते हो, गो फॉर इट। तो दोस्तों वीडियो के वाइंड अप करता हूँ। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, वीडियो को लाइक करके जरूर एनकरेज करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।